इश्वर के गुणों को धारन करने वाले श्री गनेश मुझे वो बच्पन में सुना हुआ भजन याद आता है बहुत ही मीठा बना हुआ है वो जै गणपति वंदन गणनायक तेरी छवियती सुन्दर सुख दायक कितने प्यार से छवियती सुन्दर है सुख दायक है गणों के नायक मेरे हिसाब से गुणों के नायक इश्वर के गुणों को धारन करने वाले और जिसके अंदर इश्वर के गुण हो उन्हें हम इश्वर समान ही तो मानते हैं वैसे भी देवताएं भी जिसे अपना देवता अपना भगवान मानते हैं महादेव की संतान है बच्चों में एक सरपिता के गुण तो आते ही है न जरा देखे इसे आध्यात्मिक दृष्टिकोंड से कि हम सब एक परमात्मा की रचना एक इश्वर की संतान तो क्या हम आतमाओं में इश्वर के गुण नहीं है क्यों नहीं है बिलकुल है यह जो हम एक दूसरे कृपती सहयोग की भावना रखते हैं दया की भावना रखते हैं कोई घटना हो जाती है हमारा दिल पसीच जाता है यह सब अपने पन की भावना के कारण है क्योंकि हम आपस में जुड़े हुए हैं क्यों जुड़े हैं क्योंकि एक ही की तो रचना है इश्वर तो एक है देवातमा यनेक हैं मनुश्यातमा यनेक हैं महातमा यनेक हैं परन्तु परमातमा तो एक है I wonder कि हमें गणेश जी के जनम की जो कहानी बताई जाती है वो पता नहीं कि साधार पर बनी है पर जब मैंने उसके spiritual significance को समझा तो मुझे समझ में आया कि कितनी कितनी जबरदस्त learning है उसमें अब ज़रा सोचिए कि देवताईं बेजिसे अपना देवताईने की भगवान मानते हैं वो महादेव जिनके लिए कहा जाता है कि वे तीनों लोकों का ध्यान करने के लिए बैठे हुए है और ऐसे ही एक बार वो ध्यान मगने हैं उनके पीछे माता पारवती अपने मैल से एक बच्चे को बनाती है फिर वो स्नाम करने जाती है और उसे कहती है कि तुमको यहाँ पर पहरेदारी करनी है इतने में महादेव अर्थार्थ शिव का जागना होता है और भगवान जो की सर्वगुन संपन तो देवताएं है भगवान जो की गुणों का सागर है जिसमें अवगुन का लेश मात्र भी नहीं है अब ऐसे भगवान को क्रोध करते हुए दिखाया गया और हम इंसानों से कहा जाता है कि क्रोध मत करो जिस घर में क्रोध होता है उस घर में गड़ों का पानी भी सूख जाता है क्रोध एक विकार है दस विकारों मेंसे वाइसिस मेंसे एक आता है होता है तो फिर भगवान खुद क्यों कुरोद कर रहे हैं और अगर वो योगेश्वर हैं ध्यान सिखाते हैं तो फिर अपने ही घर में प्रवेश करने से रोकने वाले बालक का जनम कैसे हुआ उसकी उत्पत्ती कैसी हुई एक सेकिंड के लिए क्यों नहीं आख बंद कर लेते और पता कर लेते कि ये कहां से आया मगर उनमें सब्र भी नहीं है धैरे भी नहीं है अब ज़रा सोचे जो मैं आपसे बात कह रहा हूँ तो शायद आप लॉजिकली सोच रहे होंगे मगर भगवान जो खुद ये शिक्षा देता है कि धैरता में ही तो जीत है सब्र में ही तो सफलता समाई हुई है उनकी करेक्टर में हमने दिखा दिया कि उन्होंने सब्र नहीं किया फिर फिर इतने कुरूर दिखा दिये गए कि 10-12 साल का एक बच्चा मासूम उस पर अपना त्रिशूल चला दिया और उसकी गर्दन धर से अलग कर दी अगर आज की भाशा में कहूं तो मडर कर दिया हत्या कर दी मगर ज़रा सोचिए सनाचन धरम जिसमें देवी देवताओं की पूजा होती है जिसे संपूर्ण अहिंसक धरम कहा गया क्या भगवान हिंसक करेंगे और सिखाएंगे अब आप के मन में प्रश्ण उठ रहा होगा कि इतनी हिंसा तो दिखाई गई रामायन और महाभारत में लेकिन आगे जो मैं बात कहने वाला हूँ इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि इंसा कहीं भी नहीं है आगे की कहानी देखिए अब भगवान जिसके लिए हम कहते हैं कि वो सब कुछ कर सकता है वो उस बालक को जिवित करने के लिए वो जो अभी अभी सर धर से अलग हुआ था उस सर को वापस वहां रखने के बज़ाए वो एक और हाथी की हत्या कर देते हैं मैं माफी चाहता हूँ इन शब्दों का इस्तिमाल करने के लिए लेकिन हमें जिस उम्र में ये सब बताया जाता है न हम लॉजिकली सोच नहीं पाते और शायद कभी ख्याल आता भी हो तो शायद जवाब नहीं मिलता पर ये भी तो कहते हैं कि ढूनने वालों ने खुदा को ढून लिया भगवान हर सवाल का जवाब देते हैं फिर हाती का भी मदर हो गया अब ज़रा सोच ये कि जब हमारे सामने ऐसे उधारन प्रस्तुत किये जाएंगे तो हम हमेशा अपने से बहतर और श्रिष्ट लोगों को फालो करते आएं हम वही फालो करते आएं हैं जो हमने वेद पुराणों में चरित्र वेदों में तो नहीं पुराणों में जो चरित्र पढ़े फिर हमारे सामने कोई अधिक प्रतिभाशाली अधिक इंफ्लूएंसर कोई आ गया तो हम उससे इंफ्लूएंस होकर के उसके इंफ्लूएंस में आकर के उनको फॉलो करने लग जाते हैं पहले हमने महान पुरुशों को फॉलो किया आजकल जादातर इंफ्लूएंस जो है वो सेलिब्रिटीज का है, इंफ्लूएंसर्स का है, मीडिया में हर पल चाहे रहने वालों का है, तो हम उनके ही पोस्टर्स घर में लगाते हैं, उन्हीं की स्टाइल्स को फॉलो करते हैं, चाहे वो हेर स्टाइल हो या क्लॉदिंग हो, या फैशन हो, या बोलने चालने का तरीका भी, मेभी, बहरा, आते हैं मुक्खे मुद्दे पर, तो मुक्खे मुद्दा ये है कि का जनम होना अर्थात, जब मन में मैल समा जाता है, और एहंकार चरम पर हो जाता है, तो वो इश्वर ये गुण, जो हमें कभी शुरुवात में मिले थे, इस रश्टी के प्रारंभ में, वो कहीं ने कहीं छुप जाते हैं, परमात्मा जो आँखों से नहीं दिखाई देता हम दिखने वाले पर इतनी आस्था टका देते हैं कि जब नहीं दिखने वाला अपने दिल की बात कह रहा होता है, तो आमें विश्वास ही नहीं होता, क्योंकि चारों और जूट का कारोबार होता है हमारी सिमित बुद्धी, सिमित कैसे, कि हम वही हैं जो आज तक हमने देखा है, पढ़ा है, सुना है, और अब्जर्व किया है अब यह तो इसी जिनम की बात है आप मुझे सुन रहे हैं आपकी उमर 15 साल भी हो सकती है 30 साल भी हो सकती है 45 साल भी हो सकती है या 60 साल भी हो सकती है तो पिछले 60 साल में 45 साल में 30 में या 15 में आपने आज तक जो भी कुछ पढ़ा सुना या उब्जर्व किया आप उसी का परिणाम है आपकी माननेताओं का आपकी बिलीव सिस्टम का तो इस बिलीव सिस्टम के चलते हम जो सत्य ज्ञान है उसको स्विकार नहीं करते एंकार आजाता है हमारे अंदर कि हमने अभी तक यही पढ़ा था परमात्मा जो इस स्रिष्टी का आदी मध्य अंत यानि की पास, प्रेजन्ट और फ्यूचर तीनों जानते हैं त्रिशूल के रूप में वो हमें स्रिष्टी का पास, प्रेजन्ट और फ्यूचर बताते हैं और जैसे ही हमें स्रिष्टी का Past, Present, Future यानि कि मेरा Past, Present और Future पता चलता है कि मैं शुरुवात में क्या था Turning Point जबाया इस सुरुष्टी के नाटक का तब मेरी क्या हालत हुई और आज मैं क्या हूँ किन हालातों में हूँ ये बात समझ में आते ही कि मैं एक आत्मा हूँ परमात्मा के घर से आया था नजाने कितने रिष्टे नाते बना चुका हूँ, कितने भाई बहन, कितने माता पिता बदल चुका हूँ तो ये सब कौन बताता है? ये सब वो बताता है जो इस रिष्टी नाटक के चक्र में नहीं आता, जो डारेक्टर है इसका तो जब ये बात पता चलती है तो सिमित ग्यान का गला कट जाता है यानि कि एहंकार का गला कट जाता है और जब एहंकार का गला कट जाता है तो कुस्तो चाहिए न बिना धड़ का शरीर कैसे अच्छा लगेगा तब लगता है एक ऐसे पशू का प्रतीक सर जिसके हर अंग में या हर प्रतीक में कुछ विशेष्टा समाई हुई है जैसे बड़ा मस्तक यानि की बड़ी समझ का प्रतीक छोटी छोटी आंके यानि की सब को एक समान देखना एक रूप में देखना अलग-अलग धरम जाती रंग रूप अमीर गरीब काला गोरा मोटा पतला छोटा बड़ा ये नहीं देखना ये देखना कि ये आत्मा है और एक परमात्मा की रचना है सूंड यानि की परकने की शक्ती जैसे गज यानि की हाथी क्या करता है हाथी कोई भी चीज अपनी सूंड से उठाता है पास तक लाता है देखता है खाने योग गह तो अंदर जाती है नहीं तो उचाल के फेंक देता है तो यही परक कि कौन सी चीज मुझे अपनी समझ के अंदर ले जानी है कौन सी नहीं ले जानी है ये परक शक्ती इसलिए बड़े-बड़े कान कि काम की बात होगी तो अंदर जाएगी नहीं तो सूपड़े समान हिला दूँगा नहीं चाहिए वेस्ट मेरे अंदर जाना ही नहीं चाहिए एक दंत यानि कि एक परमात्मा एक बल एक भरोसा तुमी हो माता पिता तुमी हो तुमी हो बंदू सका तुमी हो संसार तुमी हो है की नहीं? और भी मतलब जितना भी कुछ उनके स्वरूप में दिखाया गया क्यों उनको हेल्दी दिखाया गया, क्यों बड़ा पेट दिखाया गया हम इंसान है नजाने कितने लोग हमसे अपने जीवन के राज साजा कर जाते हैं अच्छे पुरे उन सारी रहस्यों को, उन सारी बातों को अगर सुन ली है आपने तो फिर अपने अंदर ही रखना फेट का कच्छा नहीं होना लंबो दर्व है की ने? हाथ में फरसा सारे अटैच्मेंट मोहो के बंधनों को काटने के लिए मूशक की सवारी मूशक यानि की चूहा चूहा यानि की चंचल तो चंचल मन पर इतना बड़ा भारी शरीर दिखाया उसकी सवारी कैसे हो सकती है? चूहे का क्या हाल होगा? लेकिन इसके पीछे राज है कि अपने मन पर सवार हो जाना हमारा मन जो भटकता रहता है, जो बेचैन होता रहता है जो हमें घलत राज्टों पर ले जाने के लिए प्रेरित करता रहता है उस मन के दोस्त बनकर उस मन के मालिक बनकर सेल्फ टॉक से उस पर सवार हो जाना अब सूचिए आपका शरीर कितना बड़ा मेरा शरीर कितना बड़ा मगर हमारा मन कितना सुक्ष्म सटल दिखाई नहीं देता तो उतने बड़े शरीर के सामने वो छोटा सा चूहा सवारी दिखाई हमेशा सिंगहासन पर बैठेंगे मगर एक पैर नीचे एक पैर उपर यानि कि ग्राउंडेड रहना और ये भी याद रखना दूसरे बैर को उपर रखके कि मुझे इस दलदल में फंसना नहीं है मैं तो इस सुरिष्टी पर महान कारे करने के लिए आया हूँ छोटे कारे करने ही नहीं है अब ये छोटे कारे बिजनेस वाले नहीं है रोजगार से संबंदित नहीं है कारियों में महानता के छोटा कारे भी हो तो महानता की स्थिती से हो सेवा के भाव से हो और इश्वरिय संदेश के रूप में हो तो हर एक बात में स्वरूप में उनके विषेश्ता समाई हुई है, इसलिए मोदक प्रिये है उनको जस समय उन्हे przedsiębior यह जानकारी होती है, तो उन्हें ये भी पता चलता है कि स्रश्टी अपने किस दॉर से गुजर रही है, तो आज देखें स्रश्टी किस दॉर से गुजर रही है, जब भी अती होती है तो अती हमेशा अंत की निशानी होती है और अंत मतलब की बदलाव, अंत मतलब समापती नहीं, हर अंत एक प्रारंब है और जब परमात्मा ये परिचय देते हैं ना कि आप एक आत्मा हो तो सारे भै दूर हो जाते हैं और सबसे पहला पहला जो डर निकलता है मन से वो है मृत्यू का भै, मौत का भै ऐसी निडरता आ जाती है, निर्भीकता आ जाती है, मगर अलड़ता नहीं आती क्योंकि इसके साथ साथ करमों का भी ज्यान मिलता है कि जैसा करम करोगे वैसे संसकार बनेंगे, जैसे संसकार बनेंगे वैसा जनम होगा, वैसे लोगों के बीच में जनम होगा अगर एक ऐसे घर में जनम हो गया है पिछले कर्मों, पिछले जनम के कर्मों के परहनाम सुरूप कि जहां पर धन त्यादी कम है, तब भी अपना स्वभाव राजाओं के समान रखना राजाओं के समान यानि की रॉयल विलासिता में जीने वाले नहीं, अयाशी करने वाले नहीं सब को सम्मान देने वाले, सब को अपना समझने वाले, राजा अर्थात प्रजा पालक ऐसे राजा तो रॉयल कुल में जनम लेने के लिए इस जनम में जिस भी कुल में जनम हुआ हो अपने संसकारों को सुधारना यही इस जीवन का लक्ष है और यही गनेश चतुर्थी का जो त्योहार है हमें सिखाने आता है और भी बहुत सारी बाते हैं स्वास्तिक का चिन्न जो बनाते हैं वो श्रिष्टी के चार यूगों के बराबर की निशानी है सत्योग त्रेता द्वापर कल्योग चतुर्भुज अर्थात शक्तियां परमात्मा की उनमें अलंकार समाय हुए हैं तो यह है गनेश चतुर्थी का स्प्रिच्वल सिग्निफिकेंस और इस स्प्रिच्वल सिग्निफिकेंस को समझने के बाद मैं परमात्मा को भगवान को किसी की हत्या का दोशी नहीं मान सकता क्योंकि इस ग्यान के बाद ही ईश्वर ये गुणों को धारन किया जा सकता है ईश्वर जो सब को एक निगाह से देखता है जो सूरत नहीं देखता सीरत देखता है जो प्रेम का सागर है उसके पास क्रोध का लेश मात्र भी नहीं है अगर उसने क्रोध कर दिया तो फिर हम कहीं के भी नहीं रहेंगे जो शांती का सागर है, जो सुख का सागर है वो सुख का सागर हमें सुख करता सुख देव बनाने के लिए प्रेरित करता है अपने ग्यान के माध्यम से ग्यान सुना कर कब सुनाता है, कैसे सुनाता है ये सारी जानकारी के लिए मैं आपसे निवेदन करूँगा कि आपके जिस भी काव, शहर, महानगर में आप रहते हैं वहां के नजदी की राजयोग सेवा किंदर में सरूर पहुँचें और डिटेल में इस नौलेज को सीखें समझें और seven days, one day per hour का राजयोग तो निशुलक सिखाया जाता है यानि की free of cost सिखाया जाता है अब जो चीज free मिलती है हम उसकी care नहीं करते परवाह नहीं करते लेकिन ये परमात्मा की मजबूरी कहिए और या प्यार कहिए कि वो आपसे fees charge नहीं कर सकता मगर आपको ये समझदारी दिखानी है कि अगर परमात्मा fees charge नहीं कर रहा तो मुझे क्या करना चाहिए मुझे एक कोर्स लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए अपनी लाइफ को बेटर बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए हमें अपने लाइफ के चारों आस्पेक्ट्स को इंप्रूव जरूर करना चाहिए Fizical, Financial, Relationship और Spiritual और spiritual energy जब बढ़ने लगती है तो बाकी तीनों आस्पेक्ट्स भी improve होने लगते हैं अगर उन तीनों आस्पेक्ट्स में कहीं पर भी problem चल रही है तो यहां से पूर्जा को आसानी से बढ़ाया जा सकता है तो समझें इसे और एक नई शुरुवात करें गणेश चतुर्थी पर Happy गणेश चतुर्थी मुझसे जोडने के लिए description में दियो हुए टेलेग्राम ग्रूप को जॉइन करें और सारे updates वहाँ पर आपको मिलेगे फिलाल लेता हूँ इजाज़त रखे अपना बहतर खयाल अमित का नमस्कार जै हिंद जै भारत